तो जी हाँ, क्या ये आपके साथ भी हो रहा है? जब भी आप फ्लिपकार्ट, अमेजन से प्रोडक्ट मंगा रहे हैं तो आपको फेक, मिसिंग या फिर नो प्रोडक्ट मिला है। क्योंकि रिसेंट न्यूज में आपने देखा होगा कि किसी ने अपने फादर के लिए एक लैपटॉप बुक किया था, लेकिन डिलीवरी टाइम पे जब उन्होंने लैपटॉप बॉक्स रिसीव किया तो वहां पे उनको लैपटॉप के अंदर सिर्फ घड़ी के डिटर्जेंट साबुन मिले। और जब ऐसा कभी होता है तो आप अमेजन या फ्लिपकार्ट के कस्टमर केयर पे कॉल करते हैं तो आपको बताया जाता है ये जो नो रिटर्न पॉलिसी है, यहां पे आपको कोई रिफंड नहीं मिलेगा क्योंकि ये Open Box Delivery है। जी हां, ये एक नया वर्ड जो कि अभी लॉन्च हुआ है कुछ दिन पहले, कहां पे ई कॉमर्स मार्केट में अमेजन और फ्लिपकार्ट पे, वो है Open Box Delivery. तो जी हां, ये Open Box Delivery क्या है, किस तरीके से आप फेक प्रोडक्ट से बच सकते हैं, आज इसी के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे एक नए व्यूअर हैं, अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो पॉज करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपडेट पाने के लिए सबसे पहले। Most of the people in India is not familiar about open box delivery. गलती क्या होती है, आपने ये देखा होगा कि जब आपके पास कोई भी डिलीवरी आने वाली होती है, मतलब कि शिप दिखाता है कि आपका प्रोडक्ट शिप हो गया है, तो आप देखते हैं कि आपके पास एक ओटीपी आता है और जैसे ही डिलीवरी बॉय आपके डोर स्टेप तक आता है तो आपको कहता है कि सर आपके पास एक ओटीपी आया होगा, मुझे वो आप ओटीपी बता दीजिए। आप क्या करते हैं, आप सोचते हैं कि बस ओटीपी बताना ही है, आप उसको ओटीपी बता देते हैं और वो आपको बॉक्स देता है और चला जाता है। लेकिन आपने क्या कभी सोचा है कि ये प्रोसेस क्या ऐसा ही है, या कभी आपके पास जब ईमेल आता है शिप का, क्या आपने उसमें चेक किया है कि वहां पे छोटी सी टर्म एंड कंडीशन लिखी होती है? तो जी हां, मैं अब आपको बता दूं कि जब भी आपको Open Box Delivery आएगी तो उसमें क्या होगा, आपके पास ओटीपी आएगा और यहां पे अमेजन फ्लिपकार्ट ये कहते हैं कि जब भी आपके पास प्रोडक्ट आता है डिलीवरी बॉय लेके, तो आपको क्या करना है, आपको डिलीवरी बॉय से वो प्रोडक्ट ओपन कराना है। मींस आप उसको ओपन कराएं और ओपन कराने के बाद देखें कि क्या एक्चुअल में वो प्रोडक्ट है या नहीं है। अगर वो प्रोडक्ट नहीं है तो इसके बारे में मैं आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर वो प्रोडक्ट है तब जाके आपको ओटीपी शेयर करना है और उसके बाद आपका डिलीवरी प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और आपको एक फेक नहीं रियल प्रोडक्ट मिलेगा और आपको कोई भी धोखे का सामना नहीं करना पड़ेगा या फेक प्रोडक्ट का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन उस केस में हुआ क्या था कि उनके पास Open Box Delivery आई थी, ओटीपी भी आया था, लेकिन जब डिलीवरी बॉय उनके पास आया तो उन्होंने उसको ओटीपी शेयर कर दिया और बॉक्स रिसीव कर लिया, बाद में पता यह चला उसमें कुछ भी नहीं है। तो इसी केस में flipkart ने यह कहा कि आपने ओटीपी ही उनको क्यों शेयर किया, क्योंकि open box delivery का प्रोसेस ये है। लेकिन ये प्रोसेस के बारे में कोई कंपनी बताती नहीं है, छोटे-छोटे टर्म एंड कंडीशन में चीजें लिखी रहती हैं। बहुत सारे इंडिया में, गांव में तो खासतौर से मेट्रोपॉलिटन में भी अभी ये लोग ये चीज को नहीं जानते हैं कि open box delivery होती क्या है। तो अब आप समझ गए होंगे कि open box delivery होती क्या है। अब आते हैं कि कैसे बचें। तो नंबर वन है कि जब आपके पास एक पैकेट आया, एक डिलीवरी बॉय आपका शिपमेंट लेके आया और आपने उसको ओटीपी शेयर करने से पहले कहा आप इसको खोलो, तो मेरी रिकमेंडेशन ये रही कि एट द सेम मोमेंट आप क्या करें कि वहां पे वीडियो बनाते रहें। वीडियो बनाते टाइम पे अगर वहां पे कोई फेक प्रोडक्ट है या उसमें मिसिंग प्रोडक्ट है तो एट द सेम टाइम, जैसा कि flipkart और अमेजन का कहना है कि आप कस्टमर केयर कॉल करें और बताएं कि इसमें फेक प्रोडक्ट है या मिसिंग प्रोडक्ट है, तो क्या होगा, वो कंप्लेन रजिस्टर्ड करेंगे और ओटीपी बिल्कुल भी शेयर करने के लिए आपको नहीं कहा जाएगा और डिलीवरी बॉय क्या करेगा, रिटर्न प्रोडक्ट लेके चला जाएगा, वहां पे आपकी जान बच जाएगी। अदरवाइज टर्म एंड कंडीशन जो पॉलिसी अभी चल रही है उसमें आपको कहीं ना कहीं खामियाजा भुगतना पड़ जाएगा। हाँ, अब एक चीज और आपको बताता चलूं कि जब भी आपके पास प्रोडक्ट आ रहा है, डिलीवरी बॉय कितना भी आपसे कहता है कि बहुत जल्दी है, मुझे बहुत ज्यादा काम है, आप ले लीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, प्रोडक्ट बिल्कुल अच्छा होगा, आप उसकी बात पे बिल्कुल भी बिलीव नहीं करना है। आपको क्या करना है, उससे कहना है कि आप प्रोडक्ट इसको ओपन करो और उसके बाद मुझे दिखाओ, तभी मैं लूंगा। चाहे आपके पास वो ओपन बॉक्स मतलब ओटीपी आपके पास आया हो या ना आया हो, आप उसको बोलो आप ओपन करो और एट द सेम टाइम आप वीडियो बनाओ। सेकंड थिंग कि आप खुद रिसीव करें, ये ना सोचें कि आप घर पे नहीं हैं तो आप बोले फला बंदा है उसको बोल दो वो रिसीव कर ले, या मैं फोन कर रहा हूं वो आ जाएगा वो रिसीव कर लेगा। इसमें कहीं ना कहीं आपको एक फेक प्रोडक्ट मिलने की संभावना बढ़ जाती है। और अगर ऐसा मान लीजिए हो गया इन केस कि आपने ओटीपी भी दे दिया और प्रोडक्ट ओपन नहीं कराया और उसके बाद अब आप घर पे अपना प्रोडक्ट ओपन कर रहे हैं, तो उस टाइम पे आप एक छोटा सा वीडियो जरूर बनाएं ताकि आपके लिए प्रूफ हो कि अभी आपने प्रोडक्ट फर्स्ट टाइम ओपन किया है और इसको आप जस्टिफाई कर पाएं कस्टमर केयर पे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, एक ब्रह्मास्त्र हथियार आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वो है कैश ऑन डिलीवरी, सीओडी का ऑप्शन। मतलब कि आप जब भी कोई प्रोडक्ट आप बुक कर रहे हैं वो सीओडी अगर है तो बहुत अच्छा है आप सीओडी में बुक करें, क्योंकि जब वो आपके पास आएगा और ओपन बॉक्स में, मतलब आप उसको कहेंगे कि भैया डिलीवरी बॉय साहब उसको ओपन करो, फेक प्रोडक्ट है तब भी कोई दिक्कत नहीं, मिसिंग प्रोडक्ट है तब भी कोई दिक्कत नहीं, और अगर प्रोडक्ट सही है तब भी कोई दिक्कत नहीं, आप उसको रिसीव कर सकते हैं क्योंकि आपने कोई पैसे नहीं दिया है। और अगर फेक प्रोडक्ट मिसिंग प्रोडक्ट होगा तो आपको पैसे देने की कोई जरूरत नहीं है, वो उसको जबरदस्ती लेके जाना पड़ेगा ये प्रोडक्ट। अब इसके अलावा अब आपके पास एक फेक प्रोडक्ट आ चुका है, मिसिंग प्रोडक्ट आ चुका है, या फिर कोई भी प्रोडक्ट उसमें नहीं है। इस केस में मैंने एक वीडियो इसके पहले बना दिया है, वो आई बटन पे जाके आप देख लीजिए तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से अगर आपके पास फेक मिसिंग प्रोडक्ट आता है तो कैसे आप रिफंड ले सकते हैं। लेकिन इन सब के बीच में मैं आपको एक चीज़ बताता चलूं कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया है कि जब भी खास तौर से आप मोबाइल फोन, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जब भी आप खरीद रहे हैं फ्लिपकार्ट अमेजन से, उसकी टर्म एंड कंडीशन को जरूर देखें, क्योंकि अभी no refund policy, no return policy ये थोड़ी सी चेंज हुई है। Open box delivery ये भी एक प्रोसेस नया आया है, उसको ज़रूर देखें कि सेवन डेज रिटर्न कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ऐसा तो नहीं है उसमें लिखा है प्रोडक्ट में कुछ भी आपका डैमेज है या कुछ इस तरीके से है तो हम रिसीव नहीं करेंगे, आपको कस्टमर केयर नहीं बल्कि सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। इस तरीके से अगर कुछ भी लिखा है उसको जरूर देखें, क्योंकि अभी पॉलिसी हो चुकी है चेंज। और जो आपके साथ एक फेथ था फ्लिपकार्ट और अमेजन का, वो अभी थोड़ा-थोड़ा आपसे जो है दूरी बना रहा है और वो सेफ गेम खेल रहा है और प्रॉब्लम कहीं ना कहीं आपको होने वाली है, खासतौर से गांवों में, कि पता लगा मोबाइल आपने खरीदा, मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम है या डैमेज है, डिफेक्टेड है, आपने कस्टमर केयर फोन लगाया, कस्टमर केयर ने कहा सर ऐसा है कि जो आपने प्रोडक्ट खरीदा है वो प्रोडक्ट कस्टमर केयर को एंटरटेन नहीं करेगा, नो रिटर्न पॉलिसी है, आपको इसके लिए डायरेक्ट सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, जस्टिफाई करना पड़ेगा सर्विस सेंटर पे। तो इन चीजों का ध्यान रखें। आपको पता चल गया होगा open box delivery प्रोसेस होता क्या है। बस एक ओटीपी आती है, ओटीपी संभाल के रखना है, ओटीपी देना नहीं है डिलीवरी बॉय को जब तक वो आपको खोल के सामान दिखाए नहीं। और अगर कितना भी वो कहता है बहुत जल्दी में हूं, बहुत परेशान हूं, बहुत दिक्कत है, कहीं जाना है, लेकिन आपको किसी बात पे ध्यान नहीं देना है, बस आपको बोलना है पहले खोलो, दिखाओ, उसके बाद जाओ, तब मैं ओटीपी शेयर करूंगा आपसे। तो ये रही आज के ज्ञान की बातें। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो इसको लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी समझ सकें open box delivery प्रोसेस है क्या, और इससे आप भी बच सके, अपने दोस्तों को भी बचा सकें।